Ram Ram, जय हिंद, स्वागत है एक बार फिर से आपका Hind Defence Academy पे। तो अब बहुत बेहतरीन वीडियोस आने वाले हैं Hind Defence Academy पे। ये सिर्फ ट्रेनिंग प्लान के ऊपर होंगे, ठीक है, कि कौन से दिन आपको क्या वर्कआउट करना है, कैसे क्या वर्कआउट करना है। बाकी जो कुछ भी होगा, चाहे वो आपके घुटनों में दर्द हो, सिन पेन हो, सब कुछ जितना भी है वो सब आपको हिंद फिटनेस में मिलेगा, क्योंकि हिंद फिटनेस पे ऑलरेडी उसके वीडियो पड़े हुए थे, तो हमने सोचा वो सारा डिपार्टमेंट वहीं रखते हैं। तो चाहे वो डाइट हो आपकी, कुछ भी हो, वो सारा सब कुछ आपको हिंद फिटनेस में मिलने वाला है, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको रहना है इस चैनल पे अगर आप ट्रेनिंग प्लान देखना चाहते हो नए नए, क्योंकि होता क्या है कि अब जब एक ही ट्रेनिंग प्लान पे रहते हो तो चीज़ें स्टक हो जाती हैं, आपकी स्पीड नहीं बढ़ती है, आपका टाइम नहीं टूटेगा, कुछ नहीं होगा। तो आपको वो सारी चीज़ें यहाँ मिलेंगी। प्रॉब्लम बेसिक यार मेरे साथ ये आ रही है कि ग्राउंड मेरे पास इस समय अवेलेबल नहीं है, क्योंकि हम शिफ्ट कर चुके हैं दूसरी जगह, तो ग्राउंड की बहुत समस्या आ रही है, जिसकी वजह से हम आपको नहीं दे पा रहे हैं वीडियोज़ डेली या कुछ भी। तो थोड़ा सा पाँच से छः महीने हम खुद का ग्राउंड एक रेडी करवा रहे हैं। खुद का ग्राउंड का मेरा इतना पैसा तो नहीं है, लेकिन एक ग्राउंड रेडी हो रहा है जहाँ पे हमें इजाज़त है कि हम वहाँ पे वीडियो शूट कर सकेंगे। तो चार पाँच महीने का थोड़ा सा है, लेकिन आपकी तैयारी नहीं रुकेगी और आपको जो मैं प्लान दूंगा वो आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेंगे, इस बात की मेरी गारंटी है, ठीक है। तो हिंद फिटनेस पे सारी चीज़ों के लिए आप कल से आ जाना, कोई दिक्कत नहीं है। और इंस्टा पे भी हम छोटे छोटे वीडियोज़ बना के आपको बहुत सारी चीज़ें देने वाले हैं। तो Instagram आईडी है हमारी ritesh_hind। देखो यार, हम यकीन रखते हैं जब आप शुरुआत कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा बर्डन आपके ऊपर नहीं होना चाहिए। देखो रनिंग बहुत तगड़ा काम है, हर एक से नहीं हो पाती और बहुत टफ है, लेकिन अगर आप धीरे धीरे इस शेड्यूल को फॉलो करोगे जो हम बताते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। प्रॉब्लम तो फेस होगी कि आपकी सांस फूल रही, स्टेमिना नहीं बन रहा, ये सब आम दिक्कतें हैं यार, ये सब चलती रहेंगी। पैरों में दर्द है, अगर बाहर निकलोगे तो तकलीफें तो होंगी ही, लेकिन हाँ उनको मिनिमाइज़ कैसे किया जा सकता है वो हम आपको बताएंगे। तो आज का ट्रेनिंग प्लान कुछ इस तरीके का है, तीन भागों में हमने बांटा है यार। पैंतालीस दिन का ट्रेनिंग प्लान है ये, पहले सात दिन और बीच के अट्ठाईस दिन, उसके बाद आखिरी के दस दिन या सात दिन, ठीक है। अब सबसे पहले हम बात करेंगे शुरुआत के सात दिनों में। तो देखो हाई जंप लॉन्ग जंप के बारे में अभी नहीं हम बता पाएंगे, क्योंकि हाई जंप लॉन्ग जंप के लिए चाहिए ग्राउंड, वो अभी अवेलेबल नहीं है। तो हाई जंप और लॉन्ग जंप के लिए आप जो भी आपको बेस्ट यूट्यूब चैनल लगता हो, जो भी जिनके वीडियोस अच्छे हो, आप वहां से देख सकते हो। लेकिन पहले सात दिन में अगर आप मेरा प्लान फॉलो कर रहे हो तो सिर्फ यही फॉलो करना, अगर नहीं करना है तो चार जगह मत रहना, जहां पे भी आपको सही लगे वहां फॉलो करो, अपना सिलेक्शन लो, बस उस, वो मैटर करता है, बाकी कोई दिक्कत नहीं। क्योंकि मेरा यार ये मानना है कि अगर शुरुआत से ही बर्डन पूरा डाल दिया जाएगा आप ढेर हो जाओगे। और एक चीज़ मैं ये बता दूं, मेरे जितने भी प्लान आते हैं, मेरा जितना भी वर्कआउट आता है वो सब आता है बिगिनर के लिए। बिगिनर मतलब जिन्होंने शुरुआत की है, ये जो बहुत बड़े एथलीट्स हैं उनके लिए भैया नहीं है, सॉरी, ये सिर्फ बिगिनर्स के लिए है, ठीक है, जो शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहले सात दिन में हम बहुत आराम से शुरुआत करेंगे। वार्म अप स्ट्रेचिंग हम बार बार इसमें हमने नहीं लिखा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको करना नहीं है। वार्म अप स्ट्रेचिंग और कूल डाउन, ठीक है। दौड़ के बाद कूल डाउन और दौड़ के पहले स्ट्रेचिंग, वार्म अप जो भी है अपना सब कुछ वो देख लेना आप, और वीडियो चैनल पे पड़े हैं वार्म अप स्ट्रेचिंग के भी, वहाँ से चेक कर लेना, ठीक है। तो सबसे पहले पहले सात दिन में चलते हैं। तो पहले दिन आपको करना है सौ मीटर दौड़ करनी है, क्योंकि आप पहले पहले गए हो। वार्म अप स्ट्रेचिंग ध्यान रखना, हर एक में चलेगा, हम बोल नहीं रहे तो इसका मतलब ये नहीं कि करना नहीं है। सबसे पहले आपका सौ मीटर दौड़ रहेगा, उसके बाद तीन सौ मीटर आपका वॉक रहेगी पैदल, और उसके हमें तीन रेपिटेशन रिपीट करने हैं। मतलब जब आप सौ मीटर दौड़ लोगे, तीन सौ मीटर पैदल चल लोगे, चार सौ मीटर का एक चक्कर आपका तैयार हो गया। उसके आपको तीन सेट रिपीट करने हैं और वार्म अप स्ट्रेचिंग करके घर आ जाना है, ठीक है। दूसरे दिन हमें सोलह सौ मीटर की जॉगिंग करनी है। जॉगिंग का मतलब होता है वॉक से थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे हम, जैसे हम पैदल चलते हैं उसे थोड़ा सा बढ़ाएंगे, क्योंकि जो बंदा दो दिन मतलब दो दिन हुए जाए तो उसको इतनी जल्दी कवर नहीं करता है। तो आपको क्या करना है, सोलह सौ मीटर आपको जॉग करना है, वॉक से थोड़ा सा अपने आप को पुश करना है जॉगिंग पे, ठीक है। तो सोलह सौ मीटर की जॉगिंग हो गई। उसके साथ हमें करना है पुशअप्स, चिनअप्स और एप्स, तीन एक्सरसाइज हमें परफॉर्म करनी है। दस रेपिटेशन आपको पुशअप्स के मारने हैं, चिनअप्स के दस मारने हैं, एप्स के कम से कम पंद्रह से बीस। एप्स के भी आप दस ही रखो, कोई दिक्कत नहीं, अभी शुरुआत है, ठीक है। और इन सब के हमें दो दो सेट लेने हैं बस। अब देखो पुशअप्स और चिनअप्स एप्स ये लड़कियों के लिए भी है, और क्यों फायदेमंद है पुशअप्स और एप्स सब लड़कियों के लिए भी, वो हम अपनी मेन चैनल पे हिंद फिटनेस पे डिस्कस करेंगे बहुत डिटेल में, ठीक है। और एक चीज़ ये बता दें कि छः मिनट लड़कियों के लड़कों का था और फीमेल का था आठ मिनट, तो दोनों का हम क्राइटेरिया लेके चल रहे हैं। लड़कियों का ऐसा नहीं है कि लड़कियां कम रह जाएंगी, नहीं, उनको भी बराबर दौड़ाना है। आप अगर नहीं हो पा रहा है आपसे इतना तो आप उसको कम रखो, कोई इशू नहीं है, लेकिन आप कोशिश करो इतनी, इसलिए हमने टारगेट बनाया अपना, ठीक है। तीसरे दिन का रहेगा हमारा वही शेड्यूल रहेगा, उसको हम चार राउंड रिपीट करेंगे। हम जहाँ पे तीन राउंड कर रहे थे वहाँ पे हम चार राउंड रिपीट कर देंगे उसके। चौथे दिन क्या रहेगा यार, हाई नीज। पहले तो आठ सौ मीटर के दो चक्कर मारेंगे हम, ठीक है। आठ सौ मीटर करेंगे पहले हम, फिर थोड़ा सा रेस्ट, उसके बाद उसके दो चक्कर, उसके बाद हाई नीज करेंगे हम चार सेट और फ्री स्क्वाट, इस उठक बैठक, ठीक है। हाई नीज करने हैं जितने भी आपसे एक बार में हो जाते हैं उसके चार सेट रिपीट करने हैं, और फ्री स्क्वाट के साथ भी यही है, जितने सेट आपसे हो सकते हैं, मतलब जितने बार आप कर सकते हो उसके दो सेट रिपीट करने हैं आपको। बहुत बेस्ट प्लान है ये, बहुत बेहतरीन एथलीट का प्लान है, इंडिया के नहीं बाहर के एथलीट का प्लान है। वन माइल प्लान मैंने जो सारी चीज़ें चार पांच प्लान को इकट्ठा करके तब बनाया, बहुत मेहनत कर रहे हैं इसमें, और आप ये फॉलो करो, गारंटीड आपको रिजल्ट्स मिलेंगे पैंतालीस दिन के अंदर, आपकी रेस कंफर्म हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद पांचवें दिन हमें यही रिपीट करना है, उसके हमें पांच सेट रिपीट करने हैं, सौ मीटर दौड़, तीन सौ मीटर पैदल, ठीक है। तो उसके पांच सेट रिपीट करने हैं। छठवें दिन हमें क्या करना है, हमें करना है लंजेस। लंजेस का वीडियो भी पड़ा है वीडियो में, आप देख लेना। उसके बाद बर्पीस, ये सारे चीज़ें आप अगर आपको इस, ऐसे नहीं मिल पा रही हैं तो ये आप सर्च भी कर सकते हो, ठीक है। लंजेस, बर्पीज, सामने अगर आएगा तो हम सामने डाल भी देंगे, जंपिंग जैक। अब इसमें हम आपको कोई बाउंडेज नहीं रख रहे हैं, आपको कोई वो नहीं है कि आप इतने ही करो, आपसे जितने हो सकते हैं, जितनी आपकी कैपेबिलिटी है शुरुआत में उतने करो आप, ठीक है। ये तीनों आपको करने हैं। उसके बाद आपको करना है एप्स की एक्सरसाइज। सातवें दिन आपको वही मसाज और रेस्ट लेना है, ठीक है। अब चलते हैं मेन अट्ठाईस दिन, जहाँ पे हम बनाएंगे अपना स्टेमिना और इंड्योरेंस। पहले दिन हमें करना है पाँच मिनट वॉक, या वॉक हटा के यहाँ पे हम जॉग कर दे रहे हैं, ठीक है। जॉगिंग करनी है आपको पाँच मिनट, ठीक है। पाँच मिनट आपको जॉग करनी है। उसके बाद पाँच स्प्रिंट मारनी है, या स्ट्राइड बोल दो आप, पाँच सौ मीटर की पहले से तेज। मतलब कि जब आपने सौ मीटर का पहला स्प्रिंट मारा, जो दूसरा आप मारोगे वो पहले वाले से तेज होना चाहिए, बस इतना ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, कुछ लोगों को ये दिक्कत हो रही होगी कि कुछ होते हैं कि ये प्लान बता रहे ज्ञानी बन रहा है, क्या प्रूफ है कि इतना सही है। हम बीस तारीख को सबसे बोलेंगे, जितने लोग भी देख रहे हो, बीस तारीख को एसएससी जीडी का फाइनल रिजल्ट अनाउंस हो रहा है, ठीक है। पंडित क्लासेस अपना एक और चैनल है, वहाँ पे आ जाना सब लोग, और पंडित क्लासेस पे देख लेना कि एसएससी जीडी में कितने सिलेक्टेड हुए हैं। और उनमें से हमने पचास को ट्रेनिंग दी थी ऑनलाइन रनिंग के लिए, जिसमें कि अड़तालीस की रेस क्लियर हुई थी, अड़तालीस। अब उस समय यहाँ पे इतना एक्टिव नहीं थे तो मेरे पास कुछ प्रूफ नहीं है, लेकिन पंडित क्लासेस पे आप आना, लाइव देखना जाके वहाँ पे, जब लाइव में कमेंट आएंगे तब आप वहाँ पढ़ के अपने आप को संतुष्ट कर सकते हो कि आप सही जगह हो, ठीक है। तो दूसरे दिन हमें क्या करना है, अट्ठाईसवें दिन का प्लान चल रहा है, अगले अट्ठाईस दिन का, ये सब नोट कर लो, इस हिसाब से करोगे प्रॉपर रेस निकलेगी। वार्म अप स्ट्रेचिंग हम बार बार नहीं बोल रहे हैं, आपको करनी है लेकिन। तो दूसरे दिन आपको तीन मिनट वॉक करनी है। उसके साथ साथ हमें क्या करना है, तीन मिनट हमें वॉक करनी है, ठीक है, जिससे हमारी बॉडी अच्छी तरीके से वार्म अप हो जाए। फिर हमें करना है दो सौ मीटर की jogging, चार सौ मीटर पेस रनिंग, चार सौ मीटर की फिर जॉगिंग, फिर चार सौ मीटर रनिंग। अब पेस रनिंग और ये रनिंग क्या हो गई, दो सौ मीटर जब आप जॉग कर रहे हो तो आप उससे स्पीड बढ़ानी है आपको। दो सौ मीटर आप आराम से दौड़े, उसके बाद चार सौ मीटर में आपने स्पीड बढ़ा दी, फिर अगले चार सौ मीटर में आप अपनी स्पीड कम कर दोगे, फिर आखिरी के चार सौ मीटर में बढ़ा दोगे, उसके बाद सौ दो सौ मीटर कूल डाउन में, और बस खत्म काम। तीसरे दिन दो सौ मीटर की आठ स्प्रिंट मारनी है, और आठ स्प्रिंट बोल रहा हूँ, दो सौ मीटर के आठ चक्कर मारने हैं, या तो हिल पे या तो इंक्लाइन। जो लोग जिम जाते हैं वो लोग इंक्लाइन जो होती है मशीन उनके यहाँ ट्रेडमिल, उस पर कर सकते हैं इंक्लाइन पे, या तो आप अगर हिल पे कर रहे हो तो दो सौ मीटर के आठ, ध्यान रखना आठ। ये स्टेमिना इंड्योरेंस बनाने के लिए बहुत सही है। और डे फोर जो रहेगा उसमें रहेगा three thirty minute slow run. Slow run का मतलब ये नहीं कि आप बिल्कुल पैदल चलने लगो, अगर आपकी क्षमता अच्छी है, आपके अंदर एंड्योरेंस अच्छा बन चुका है, आपके अंदर स्टेमिना भी है, तो आप अपनी स्पीड बढ़ा सकते हो। तीस मिनट टाइमिंग रहेगी, लेकिन इस बात का ध्यान रखना, टाइमिंग मत बढ़ाना। और टाइमिंग के पीछे क्या खेल है वो हम समझाएंगे हिंद फिटनेस में बहुत अच्छे से, बहुत सारी चीज़ें समझानी है आपको बहुत बेहतरीन तरीके से। लेकिन अभी यहाँ समझो, तीस मिनट स्लो रन करना है आपको। स्लो का मतलब बिल्कुल स्लो नहीं है। पाँचवें दिन हमें क्या करना है, पांचवें दिन हमें क्या करना है, 1600 मीटर रनिंग करनी है टाइमिंग के साथ, ठीक है। पांचवें दिन हमें क्या करना है, 1600 मीटर रनिंग टाइमिंग के साथ। जैसे कि हम वहाँ पे जब देने जा रहे हैं फिजिकल, तो उस समय जो हमारी टाइमिंग रहेगी वही टाइमिंग आपको देखनी है पांचवें दिन, ठीक है। छठवें दिन क्या रहेगा, 5 से 7 मिनट की हमारी वॉक रहेगी। वॉक का मतलब यहाँ जॉग से होता है, मतलब कि आप जो पैदल चलते हो उसे थोड़ी सी स्पीड बढ़ानी है। और उसके बाद 100 मीटर की 3 स्प्रिंट, 200 मीटर की एक। अब लड़कियों को, कुछ लड़कियों को प्रॉब्लम होगी कि भैया इतना ज़्यादा एफर्ट नहीं कर पाएंगे। देखो बहन, इतना एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जितना हम बता रहे हैं एटलीस्ट उसका 90% या 75% तो आपको करना पड़ेगा। अब बात आती है हाई जंप और लॉन्ग जंप की। ये मेरा सुबह या शाम का प्लान है, जब भी आप करना चाहो, आप मॉर्निंग में करना चाहो मॉर्निंग में कर लो, और इवनिंग में करना चाहो आप इवनिंग में कर लो। और बाकी जो एक टाइम बचेगा उस टाइम पे आपको करना है सारी एक्सरसाइज जितनी भी होती हैं जो भी आपको करनी है इन सब से, और उसके साथ आपको हाई जंप लॉन्ग जंप की तैयारी करनी है, वो आप किसी के भी वीडियो से कर सकते हो, ठीक है। और बाकी आपको क्या करना है, आपको करना है ये जितने भी मैंने बताए हैं, पुशअप्स हो गया, चिनअप्स हो गया, ठीक है, एप्स हो गया, बर्पीज, ये सारी चीज़ें आपको करनी है। कब? सुबह या शाम को, जब भी आपको एक टाइम पे करनी है। और ये रनिंग का जो शेड्यूल है वो एक टाइम पे करना है। तो ये हो गया, संडे को फिर हमारा रेस्ट रहेगा। ये 7 दिन का हो गया पूरा। अब 7 को आप 4 बार मल्टीप्लाई कर दो, इसी शेड्यूल को आप 4 बार रिपीट करोगे तो 28 दिन कंप्लीट। अब बचते हैं यार आखिरी के 10 दिन। आखिरी के 10 दिन में पहले दिन हम जाएंगे तो 1800 मीटर की अपनी रेस चेक करेंगे। 1600 मीटर की तैयारी कर रहे हैं मुझे पता है, लेकिन चेक आपको टाइमिंग करनी है 1800 मीटर की। दूसरे दिन हम करेंगे 200 मीटर की 4 स्प्रिंट, 100 मीटर की 3, 400 मीटर की 1 sprint. Stretching, warm up, cool down आपको डेली करना है। अगर उसको रोक दिया तो पैरों का दर्द फिर कोई नहीं रोक पाएगा। 200 मीटर की 4, 100 मीटर की 3, 400 मीटर का 1 हो गया। तीसरे दिन बीस, बीस मिनट रनिंग करने के बाद 100 मीटर की 2 बढ़िया से स्प्रिंट मारनी है, सिर्फ 2, 20 मिनट वॉक, रन, जॉग जो भी आपका हो, उसके बाद 100 मीटर की 2 स्प्रिंट। चौथे दिन 2 जो आपको चक्कर मारने हैं 400 मीटर के, जिसमें कि 1600 मीटर के हिसाब से, मतलब जब आप वहाँ पे जो रनिंग करने जा रहे हो उस हिसाब से जो टाइमिंग आपकी है उस हिसाब से 400 मीटर के 2 चक्कर, प्लस मतलब इसमें 2 मिनट का रेस्ट रहेगा आपका, प्लस चार सौ, दो सौ मीटर की 4 स्प्रिंट, इसमें 1 मिनट का रेस्ट रहेगा, समझ गए। चौथे दिन क्या करना है, 400 मीटर की 2 स्प्रिंट, जिसमें कि हमें 2 मिनट का रेस्ट मिलेगा हर एक स्प्रिंट के बाद। चार, चार स्प्रिंट मारनी है बाद में 200 मीटर की, जिसमें 1 मिनट का रेस्ट रहेगा। उसके बाद बात करते हैं पांचवें दिन की, तो इसमें 1800 मीटर रनिंग रहेगी, प्रॉपर आपका स्पीड चेक होगा, ठीक है। 1600-1800 मीटर चेक में आपका ये होगा कि आप ग्राउंड पे किस तरीके से एक्ट करने वाले हो। सात छठवें दिन आपको मसाज, ऑयल, ऑयलिंग जो भी आप करते हो वो करनी है। उसके बाद आप जा सकते हो आराम से 2 दिन बाद रेस्ट देने, और इसके बाद 1-2 दिन का रेस्ट भी ले लोगे तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपकी टाइमिंग बहुत प्रॉपर आने वाली है। ये schedule one of the best schedule है जो भी हमने बताया आपको, आपको ये कहीं नहीं मिलेगा इस तरीके का शेड्यूल। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना इसको, और अगर भरोसा हो तभी ट्राई करना, क्योंकि अपनी ज़िंदगी से रिस्क मत लेना। अगर आपको नहीं बिलीव है तो आप बिल्कुल भी मत करना, कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर करना भरोसा, तो इतना भरोसा हम दिला रहे हैं कि 45 दिन के अंदर आपकी रेस की टाइमिंग 6 मिनट के नीचे आएगी और लड़कियों की 8 मिनट के नीचे आएगी, ये मेरी गारंटी है। आज के वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।